नमस्कार दोस्तों आज के इस नए एपसोड में मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ दोस्तों आज हम आपको प्यास के छिलकों के कुछ ऐसे चमतकारी फाइदे बताने वाले हैं जिसे जानकर आप दंग रह जाएंगे और इन प्यास को छिलकों को यूँ प्यास छेलने के बाद तुरंथ कचगले दान में यानि कुगले दान में नहीं ठेकेंगे दोस्तों ये बहुत ही असरदार और बहुत एक कारगर चीज है और इसको यूँ कुगा में फेकना मैं सही नहीं समझता और आप भी जान जाएंगे इस वीडियो के अन तक कि प्यास के छिलकों में क्या बात है और क्यों मैं ये बात अभी कह रहा हूँ दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबसे कहना चाहता हूँ कि अगर आपने अब तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे नीचे जाके लाल बटन को दबाकर अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि हम यहाँ पर आपके लिए लाते हैं जबर्दस्त टिप्स जिससे आप घर पर ही अपनी औशदी बना सकते हैं और एक स्वस्त जीवन जी सकते हैं तो दोस्तों बिना वक्द गवाए हम डारेक्ट आते हैं नुसके की तरफ दोस्तों प्यास के छिलके की कुछ ऐसे चमतकारी फाइदे हैं जिने शायद आप अब तक नहीं जानते होंगे यह तो प्यास काटना या छिलके के छीलते समय आप बढ़े ही आपको यह रुलाता हो लेकिन इसके बिना खाने का स्वाद भी बिलकुल बे स्वाद होता है कुछ ऐसे मतलब चमतकारी या कहें अविश्वस निये फाइदे होते हैं जिने जानकर आप आज इस बेश्कीम्ती छिलकों को ज़रूर इस्तमाल करेंगे दोस्तो सबसे पहला फार्दा जल जाने पर जी हैं तो अचा का कोई हिस्सा जल जाने पर अगर आप प्यास का अंदरूनी भाग यानि ये वाला जो काट के निकलता है जैसे ये जो अंदरूनी भाग है काट के जो अंदरूनी भाग ये होता है अंदरूनी भाग या आधा प्यास काट करें जले हुए हिस्से पर अगरने से इससे ना केवल आपका दर्द कम होता है बलकि इंफेक्शन बढ़ने का खतरा भी कम हो जाता है तो आप चाहें तो य अगर आप प्याज को आप बीच में से काटते हैं, जैसे मैं आपको काट कर दिखा रहा हूँ, यह जो प्याज का बीच का हिस्सा है, इसे काट को जो मैं दिखाया है, अगर आप इसे रगड़ते हैं, अपने जलेवे हिस्से पर तो आपका अपने जलेवे हिस्से पर बहुत प्याज बैक्टिरिया को सोखने का कार्य करता है इसलिए तवच्छा के किसी भी हिस्से पर प्याज को रखकर आप इंफेक्शन और हवा के माध्यम से जो होने वाला इंफेक्शन होता है उस सभी खत्रे से बच सकते हैं और उनको जड़ से मुटा सकते हैं प्याज में एंटि-बैक्टिरियन गुन होते हैं जिसकी मदद से वह आपको यह लाबकारिक गुन देता है और आपको संक्रमन से बचाता है तीसरा दंश आम तोर पर किसी भी केरे मकोगे या मच्छट द्वारा काट लेने पर या काटे के स्थान पर आधा प्याज काट कर जैसे मैंने भी काटा है अगर आप लगाते हैं तो ऐसा करने से दर्द और सूजन कम हो जाएंगी और जहर भी निकल जाएगा यह बहुत कम लोगों को पता होता है कि प्याज का इस मामले भी जो दंश के केस होते हैं उसके लिए भी बहुत ज़ाद उप्योगी होता है यह बहुत ही फाइदेमन चीज है और इसके इस्तमाल से आप महसूस करेंगे कि यह चीज देखने मामली होती है लेकिन आपके कई सारे काम करती है चौथा कान का दर्द जी हाँ प्याज आपके कान के दर्द को कम करने में भी काफी मददकार साबित हो सकती है प्यास को काट कर कांग पर रखकर रात भर अगर लगाके लखते हैं आप तो इससे कांग का जो मैल जो होता है आसानी से निकल जाता है और दर्द में भी बहुत राहत मिलती है पाच्वा बुखार अगर आपका शरीर बुखार से तप रहा है तो रात को सोते समय प्यास का एक स्लाइस पैर के तलवे पर रखकर मोजे पहन ले और निश्ची तौर पर ये उपाय आपके लिए चमतकारी साबित होगा ये बहुत ही जादा चमतकारी उपाय है देखने में माने ही यानि मतलब देखने में भले ही ये दक्यान उसी लगता हो लेकिन एक प्यास का स्लाइस लेकर और उस पर मोजा पहन का रात भर सोने से बहुत चमतकारी फायदा होता है इसके बाद छटा फाइदा होता है गला खराब गला खराब होने की सिती में प्यास के छिलकों को गरम पानी में डाल कर या उबाल कर प्रयोग करना फाइदेमन साबित होता है गले की समस्याओं में प्याज की ये अनोकी चाए बेहद लाबकारी होती है और आपका गला मिंटो में ठीक कर देती है साथवा दाग धब्बे प्यास के जो रस युक्त छिलके होते हैं अगर आप उस छिलके में हल्दी डाल कर इसे चहरे पर लगाएं या फिर प्यास के रस में हल्दी डाल कर इसे चहरे पर लगाने से आपके दाग धब्बे बिलकुल खतम हो जाएंगे और आपका चहरा बिलकुल क्लीन और क्लियर हो ज चाहिए और आज आज आप इन फायदों को अपने फ्रेंट्स और इलेटिव के साथ जरूर शेयर करें ताकि वो भी इन कमाल के फायदों का फायद जो हमने आपको बताए हैं इन सभी का लाब वो भी उठा सकें दोस्तों आपको ये आज की वीडियो कैसी लगी आप इसे कमें के माध्यम से हमें अपना फीड़ जरूर दे हम जल्द मिलेंगे आप से अपनी अगली वीडियो के साथ तब तक आप हसते रहें मुस्कुराते रहें और अपना ख्यार रखें धन्यवाद